हेलो दोस्तों, welcome to my channel filmy Akash filmy और मैं हूं आपका दोस्त आकाश। आज हम जानेंगे mithun chakraborty की 1987 से लेकर 1997 तक फिल्मी सफ़र के बारे में। इससे पहले मैं पहला वीडियो पेश कर चुका हूं जो 1976 से लेकर 1986 में था। ये उसका दूसरा पार्ट है, तो बिना देरी किए।
दुश्मन जो अंधविचार का हिंदी वर्जन था। और उसके बाद आई पाप की कमाई 1990 में, ये भी बॉक्स ऑफिस पर नहीं चली। उसके बाद रोटी की कीमत 1990 में किमी काटकर के साथ। उसके बाद शानदार, ये भी बहुत बढ़िया फिल्म था लेकिन बॉक्स ऑफिस पर नहीं चली। उसके बाद नंबर आदमी 1991 में, ये फिल्म भी फ्लॉप था। उसके बाद shikari, ये एक रशियन डब मूवी थी। और उसके बाद आई प्रतिज्ञावध, ये बी आर चोपड़ा के डायरेक्शन में बना हुआ था। और उसके बाद आई Trinetra 1991 में, ये फिल्म हिट साबित हुई। उसके बाद प्यार हुआ चोरी चोरी, बहुत अच्छी फिल्म थी लेकिन ये फिल्म नहीं चली। उसके बाद माधुरी दीक्षित के साथ 1991 में प्यार का देवता हिट मूवी। उसके बाद सरग यहाँ नरक यहाँ 1991 में ये फिल्म नहीं चली। उसके बाद झूठी शान 1991 में ये फिल्म भी नहीं चली। उसके बाद आई एक लेट रिलीज फिल्म राजू दादा 1992 में। और उसके बाद मेरे सजना साथ निभाना जूही चावला के साथ 1992 में। उसके बाद आई एक बंगाली मूवी ताहादेर कथा जो नेशनल अवार्ड मिला था इस फिल्म के लिए। उसके बाद एक स्पेशल अपीयरेंस पीताम्बर में। उसके बाद मिथुन दा का आई घर जमाई 1992 में, ये एक एवरेज फिल्म था। और उसके बाद आई दिल आशना है, एक मल्टीकास्ट फिल्म, लेकिन ये फिल्म भी एवरेज था। उसके बाद आई युगंधर 1993 में एक एक्शन मूवी था। उसके बाद आदमी, ये भी एक एक्शन मूवी था, ये फिल्म हिट साबित हुई बॉक्स ऑफिस में। उसके बाद सुपरहिट फिल्म फूल और अंगार 1993 में। और उसके बाद जीवन के शतरंज 1993 में, लेकिन ये फिल्म नहीं चली।
उसके बाद आया शतरंज 1993 में, ये एक एवरेज फिल्म साबित हुई। और उसके बाद कृष्ण अवतार 1993 में, ये फिल्म उतनी नहीं चली। और उसके बाद आई मेहरबान, ये फिल्म एक एवरेज फिल्म साबित हुई। उसके बाद आई परदेसी 1993 में, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर नहीं चली। उसके बाद पूजा भट्ट के साथ आई तरीपार, ये एवरेज फिल्म था। और उसके बाद एक सुपरहिट फिल्म दलाल आयशा जुल्का के साथ, जिसके गाने सुपरहिट है। उसके बाद बंगाली वर्जन दलाल का, ये भी सुपरहिट था बंगाल में। और उसके बाद आई परमात्मा 1994 में जूही चावला के साथ। उसके बाद 1994 में आई क्रांति क्षेत्र, नहीं चली बॉक्स ऑफिस में। उसके बाद एक हिट फिल्म दी चीता 1994 में। उसके बाद आई जनता की अदालत मधु के साथ 1994 में, ये हिट था। और उसके बाद तीसरा यार गद्दार 1994 में, ये फिल्म उतनी नहीं चली। उसके बाद नाराज़ 1994 में एक एवरेज फिल्म था। तीसरा कौन आया 1994 में, ये भी एक एवरेज फिल्म था। उसके बाद आई रखवाले, जिसमें एक स्पेशल अपीयरेंस में दिखे थे मिठुंदा। उसके बाद सुपरहिट फिल्म ravan raaj मधु के साथ, ये फिल्म बहुत अच्छी चली। नेक्स्ट फिल्म jallad, इस फिल्म का क्या कहना, बेहतरीन फिल्म, सुपरहिट फिल्म। उसके बाद आई जख्मी सिपाही 1995 में, एक एवरेज फिल्म था। उसके बाद निशाना रेखा के साथ 1995 में, लेकिन ये फिल्म उतनी नहीं चली। उसके बाद 1995 में अहंकार शक्ति सामंता का डायरेक्ट किया हुआ। उसके बाद रेखा के साथ अब इंसाफ होगा 1995 में। उसके बाद आई गुनहगार पूजा भट्ट के साथ 1995 में। और उसके बाद आई द डॉन 1995 में, एक एवरेज फिल्म साबित हुई। उसके बाद एक बंगाली मूवी भाग्य देवता 1995, ये फिल्म उतनी नहीं चली। उसके बाद 1995 में आई दिया और तूफान, ये फिल्म भी उतनी नहीं चली। उसके बाद निर्भय 1996 में संगीता बिजलानी के साथ, ये फिल्म भी नहीं चली। उसके बाद मुकद्दर आई 1996 में, जो एक हिट फिल्म साबित हुई। उसके बाद जुर्माना, ये भी एक हिट फिल्म साबित हुई। उसके बाद आई भीष्मा 1996 में, ये फिल्म एवरेज थी। उसके बाद आई दानवीर 1996 में, ये फिल्म उतनी नहीं चली। उसके बाद 1986 में आई अपने दम पर, ये भी बॉक्स ऑफिस पर नहीं चली। उसके बाद हिट फिल्म दी अजय देवगन के साथ जंग, आदित्य पंचोली भी थे। उसके बाद आया अंगारा 1996 में, ये फिल्म उतनी नहीं चली। उसके बाद आए रंगबाज 1996 में, ये फिल्म भी उतनी नहीं चली। और उसके बाद 1987 में shapath आई जैकी श्रॉफ के साथ, ये एक हिट फिल्म था। उसके बाद जोड़ीदार 1997 में रिलीज हुई आदित्य पंचोली के साथ। और उसके बाद आए लोहा धर्मेंद्र के साथ, ये फिल्म हिट फिल्म साबित हुई। उसके बाद आई कालिया 1987 में, लेकिन ये फिल्म उतनी नहीं चली। उसके बाद आई gunda 1987 में, ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट था।
उसके बाद उसके बाद आई दादागिरी 1997 में और उसके बाद आई सूरज आयशा जुल्का के साथ, ये फिल्म उतनी नहीं चली। उसके बाद एक बंगाली मूवी जीवन युद्ध, ये फिल्म उतनी नहीं चली और उसके बाद हिंदी वर्जन जीवन युद्ध आयशा जुल्का राखी के साथ, ये फिल्म उतनी नहीं चली। उसके बाद क्रांतिकारी जो भाग्य देवता बंगाली मूवी का हिंदी वर्जन था और आखिर में गुड़िया जो एक आर्ट फिल्म था, ये फिल्म उतनी नहीं चली। तो ये था पूरा सिलसिला। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जाने से पहले बेल आइकन को दबा दे, एक लाइक कीजिए। मैं फिर से हाजिर होऊंगा। नमस्कार।